हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है राहुल और आज इस वीडियो में आप देखने वाले हैं एक महान भारतिय समा सुधारत सिक्षाविद और कावित्री सावित्री भाई जियोती राव फुले के बारे में भारतिय इतिहास में देखा जाये तो महिलाओं के इस्थिति अच्छी नहीं थी उन्हें पड़ाय लिखाया नहीं जाता था कम उम्र में शादी कर दी जाती थी महिलाएं लैंगिक आसमानता वाले युग में रहती थी जहां पुरूशों को महिलाओं से उपर माना जाता था काफी योगदान दिया शावित्री भाई फुले पहली महिला थी जिन्होंने महिलाओं को समाज में एक नई पहचान दिलाने के लिए अपना पूरा जीवन संगर्श किया सावित्री भाई जोतिरा फुले एक प्रमुख भारतिय समा सुधारक, शिक्षाविद और काईवित्री थी शावित्रिवाई का जन तीन जनवरी 1831 को नाय गाउं में क्रिशी परिवार में हुआ था नाय गाउं जो वर्तमान में भी सितारा जिले में हो वे परिवार की सबसे बड़ी बेटी थी उन दिनों लड़कियों की शादी जल्दी कर दी जाती थी इसलिए 9 वर्षे शावित्रिवाई के शादी 1840 में 12 वर्षे जोतिरा फुले से हुई सावित्रिवाई के शिक्षा उनके शादी के बाद शुरू हुई यह उनके पती ही थे जिनस ने सावित्रिवाई को सीखने और लिखने के लिए प्रोचाहित किया उन्होंने एक समान्य स्कूल से तीसरी और चौथी की परिक्षा पास की जिसके बाद उन्होंने एहमर नगर में मिस फरा इंसीक्यूट से परिक्षन लिया। उन्हें उस समय कुछ शाक्षर महिलाओं में गिना जाता था। जिन्होंने उन्निसवी सतापदी के दोरान महिला सिक्षा और शशक्ती ग्रण में एक मेतवपुन भूमी का निभाई थी जोतिवा फुले ने विद्वाओं के लिए अनाथाले और घर खोले उन्होंने 1852 में पूना में अच्छूतों के लिए पहला स्कूल खोले उन्होंने बालववा का विरूद किया और विद्वाओं पुनरववा का समर्थन भी किया सावित्री बाई को पुने में अपने पती जोतिरो फुले के साथ गिड़वाड़ा में स्कूल स्थापिट करने के लिए श्रिय दिया जाता था महरास्ट के समाजिक सुधार आंदोलन का मुख्य व्यक्तित और उन्हें बियार अंबेटकर के साथ दलित मंगल जाती का प्रतीक भी आज माना जाता है उन्होंने अंटिचिबिलिटी के खिलाब अभियान चलाया और जाती वैं लिंग अधारित भेवाव को समाप करने के लिए शक्रिय रूप से काम किया आखिर में मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि काफी सारे समा सुधारकों को इतियास के पन्नों में दबा दिया गया या फिर छिपा दिया गया जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते उन चुपे हुए लोगों में से एक थी सावित्री भाई फुले तो फ्रेंड्स आप कमेंट में ज़रूर बताएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज को लाइक कीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा मिलते अगली वीडियो में धन्यवाजी